यह बच्चो आज हम अवसर एप पर लोगिन होना सीखें और उस पर पेपर कैसे दिया जाते हैं उसके बारे में जानेंगे आप स्क्रीन पर देख रहे हो अवसर एप यहाँ पर आप देख रहे हो अवसर एप का यह आईकन है इस तरह की आपके पास अवसर एप डाउनलोड हो जाएगी तो ऐसे दिखाएगा अब चलिए हम इसको पहले click करना है इसको हम दबाएंगे ये कर दिया अब आप देख रहे हो अवसर एप का ये screen आएगा यहाँ पर ये सारी इतनी चीज़े आएंगी ये हमने भरना है अगर हम teacher हैं तो यहाँ पर करेंगे click लेकिन आज हम बच्चे का जानेंगे तो चलिए द लिष्ट के हैं वो भर देंगे जैसे मैंने पंचकुला भर दिया उसके बाद यह ब्लोक दिखाएगा यहां आप देख रहे हैं ब्लोक है तो अपने आप school की list दिखाएगा मैं school दबा देती हूँ जैसे मैंने एक school select कर लिया है कोई भी आप जो आपका अपना school है वो कर लेंगे ये वाला मैं इसको दबा देती हूँ ये अपने आप ले लेगा कुछ भी लिखना नहीं है उसके बाद आप देख रहे हो class यहाँ पर आपने class select करनी है जब आप यहाँ दबाओगे तो वो अपने आप class दिखाएगा करते हैं हम जैसे मैंने class 3 ले लिया नेम अब यहाँ पर हम दबाएंगे नेम दिखादेगा बच्चों का जैसे ये चीज़ है न यहाँ पर date of birth डालनी है बच्चे की और उसके बाद आप यहाँ continue करोगे तो इसके बाद आपका यह अवसर एप पर चला जाएगा बच्चों का पेपर अवसर एप पर आ चुका है लेकिन बच्चों को यह पेपर दिखनी रहा है आएए देखते हैं हम कैसे जब आप starting में अवसर एप खोलोगे तो आप अपने नाम से लोगिन हो जाओगे जैसे की मैंने class 3 के एक बच्चे का खोला है हम रोजाना क्या करते हैं यहाँ active survey दिया हुए इस नाम का बच्चा है यहाँ से हम दूसरे बच्चे का लोगिन होते हैं यह लेकिन आज हमें active survey बेर ना जाकर यहाँ देखेंगे practice और assessment दिया हुए यह जो दिया हुए है हम इस बटन को दबाएंगे चलिए हम दबाते हैं यहाँ दबाने के बाद आपका यह चीज आ गया है mega survey, English, joyful Saturday और इसको हम इसको हम आगे करेंगे आज हमारा तीसरी class का पेपर है हिंदी का तो हम पहले हिंदी का दबाते हैं देखें क्या आता है यहाँ पर आगर आप देख रहे हो हिंदी का दबाने से यहाँ लिखावा है सेट वन जुलाई अगस्त दो हजार एकिस अब हम क्या करेंगे यहाँ पर यह एरो लगी है ना इस बटन को दबाएंगे उसके बाद आप देख रहे हो यहाँ लिखावा है सेट जुलाई अगस्त दो हजार एकिस और स्टार्ट क्यूज यहाँ पर आपने स्टार्ट क्वीज करना है और उसके बाद यह मैं स्टार्ट क्वीज करती हूँ देखते हैं क्या आ रहा है उसके बाद यह आपका पेपर दिख जाता है और इसके बाद जब लाईश्ट में क्या है यहाँ पर क्लिक करके और आपने यहाँ पर यह देख रहे हैं, यह submit करना है, submit assessment, उसके बाद आपका paper submit होगा और इस paper को ध्यान से करना है, उसके बाद हम वापस आते हैं, दूसरा paper हमारा, यहाँ से हम वापस आ जाएंगे, दूसरा paper हमारा math का है, तो आप यहाँ देखिए, यह math लिखा हुए है, यहाँ पर हम click करते हैं, यह click किया, यहाँ पर आप देखोगे, 7 जुलाई अगस 2021, यह paper आ रहा है, यह arrow आ रही है, हम क्या करेंगे, यहाँ पर click कर देंगे, अब यहाँ पर देख रहे हो start quiz, उसी तरह हमें यहाँ पर यह button दबाना है, यह start हो जाएगा, उसके बाद देखो यह question है, इसको बड़े ही ध्यान से, 4-4 option दिये हैं, इसको tick करना है, जिस पर भी tick करोगे, यह low का जाएगा, अभी मैं tick नहीं कर रही हूँ, किसी पर भी, उसके बाद last में आपने जब सारा paper complete हो जाए, तो आपने क्या करना है, यहाँ पर tick करके, यह submit assessment आ रहा है, इसको submit कर करना है, तब आपका paper जमा होएगा, नहीं तो वो नहीं होगा, चली हम इससे वापस आ जाते हैं, वापस आने के लिए एक back आए, इसके बाद यह आए, यह इस तरह से submit हो जाएगा, और आपका paper हो जाएगा, उमीद है आपको समझ आया होगा, आप अराम से समझ कर यह paper करे है आपका आती हैं, आपका आपका आती हैं, यह इसा आपते हैं, ऑगके आती कि opens औरो होगे एका उू है।